हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी। आज जो आपका टॉपिक है वो बहुत ही ज़बरदस्त टॉपिक है। जैसा कि आपने देखा liver, अरे liver मतलब भाई यकृत, ठीक है, बहुत ही तगड़ा टॉपिक है और एक क्वेश्चन पक्का है आपके पेपर में आना। कोई सा पेपर आप दे लो, कोई भी पेपर दे लो, भारत का कोई पेपर दे लो भाई, एक क्वेश्चन यहाँ से आना एकदम तय है, फिक्स है, ठीक है। तो बिल्कुल देखते हैं इस शॉर्ट वीडियो में, बहुत मजा आने वाला है। आइए, तो सबसे पहले एक जरूरी सूचना आप सभी को हम दे दें। तो जैसा कि आप देख रहे हैं, एक तगड़ा ऑफर आप सभी के लिए अट्ठारह और उन्नीस, ठीक है, देख सकते हैं आप अट्ठारह और उन्नीस फरवरी को आपका पचास परसेंट ऑफ, कोई सा भी आप कोर्स लेते हैं पचास परसेंट ऑफ, तो डी फिफ्टी कोड का यूज़ करिए। और अगर आपको साइंस स्पेशल बैच लेना है, बिल्कुल ये फीचर्स आपके दिए गए हैं पूरी कंप्लीट साइंस एनवायरनमेंट के साथ, आपके पी डी एफ, आपके बाइलिंगुअल, एन सी ई आर टी एग्जाम्पलर, ये सारी चीज़ें मात्र तीन सौ रुपये में, जो कि आपकी अगर ये ऑफर चला जाता है तो छह सौ का कोर्स है, ठीक है। अब आते हैं अपने पॉइंट पे, जबरदस्त तरीके से आइए। सबसे पहला अगर हम liver की बातें करें, ठीक है, सारे कॉन्सेप्ट समझेंगे liver के। liver की अगर हम बातें करते हैं तो भैया यकृत सबसे बड़ी बहिर्स्रावी ग्रंथि है। अब इसका मतलब क्या होता है सर, आइए यहाँ पे समझते हैं। जो ग्लैंड होती है, ठीक है, ग्रंथि मतलब आपकी क्या होती है सर, ग्लैंड होता है, ग्रंथि मतलब ग्लैंड होता है। और आप ये आज जान लो कि ग्लैंड आपके दो प्रकार के होते हैं। एक आपके जो बहिर्स्रावी, जो आपके बनते शरीर में है और बाहर की तरफ निकलते हैं, जैसे आपके क्या हुआ, सलाइवा हो गया, ठीक है, वो बहिर्स्रावी में आपका आएगा, ठीक है। लेकिन एक अंतःस्रावी होता है, अंतःस्रावी मतलब एंडोक्राइन, ठीक है, एंडोक्राइन मतलब जैसे आपके जो हार्मोन्स होते हैं, ठीक है। तो आइए यहां पे देखते हैं जो आपके बहिर्स्रावी होते हैं, जो आपके एक्सोक्राइन्स होते हैं, ठीक है, जितने भी आपके एक्सोक्राइन्स बेटा ये होते हैं, ठीक है, ये जितने भी आपके एक्सोक्राइन होते हैं, इनके बारे में थोड़ी सी हम जानेंगे। एक्सोक्राइन जो होता है बेटा, ये आपके दो चीज निकालता है। क्या क्या? पहली चीज, पहला सर जूस निकालता है और दूसरा एंजाइम निकालता है। तो अगर हम अब आपको एक चीज समझ में आ गई कि लार्जेस्ट लार्जेस्ट एक्सोक्राइन ग्लैंड है liver, ठीक है, पहला पॉइंट यही समझ लीजिएगा। liver के बारे में कुछ और हम अगर पढ़ना चाहे, पहली बात तो यहाँ देख रहे हो कैसा liver है, तो liver का कभी कभी आपसे शेप के बारे में भी क्वेश्चन आता है कि इसका शेप कैसा है, तो याद रखिएगा शेप इसका आपका ट्रायंगुलर है। ट्रायंगुलर मतलब आप जान सकते हो, ठीक है, ट्रायंगुलर मतलब आप बहुत अच्छे से जानते हो, त्रिभुजाकार, लिखने की जरूरत मुझे नहीं है, ठीक है, आप समझ गए होंगे त्रिभुजाकार इसका भैया यहाँ पे देख लो।
अगर इसके बारे में और भी चीजें देखें भैया, आपको पता है liver की एक खासियत होती है, liver की एक खासियत होती है जो कि बहुत तगड़ी खासियत होती है, कौन सी सर? पुनर्निर्माण की अधिकतम क्षमता। मतलब आप समझिएगा, आपने बहुत से लोगों को देखा होगा कि डॉक्टर के पास जब जाते हैं, डॉक्टर जो ज़्यादा अल्कोहल लेते हैं, डॉक्टर ये कहता है कि कुछ दिन के लिए अल्कोहल बंद कर दो, ठीक है। क्यों कहता है? क्योंकि जो liver है, liver की ये क्षमता है कि आपके अपने आप को तुरंत भैया अच्छे में परिवर्तित कर ले। मतलब खराब हो चुका है, ठीक है, मतलब खराब हो रहा है तो उसको भैया जैसे ही उसके आप प्रेशर कम डलोगे, मतलब अल्कोहल कम लोगे, तो डिटॉक्सिफिकेशन उसको धीरे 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 वो मैनेज करना शुरू कर देगा। मतलब आपको जो उसकी पुनर्जन्म क्षमता है, जो सेल्स के डिवाइडेशन कैपेसिटी है, वो बहुत तेज होती है liver की, ये याद रखिएगा। और कभी कभी ये भी पूछा था सबसे कम किसकी होती है, तो आपके जो ये सेल्स होते हैं, नर्व सेल्स होते हैं, ठीक है, उनकी सबसे कम आपके पुनर्जन्म क्षमता होती है, रीजनरेशन कैपेसिटी होती है। लेकिन liver की सबसे ज्यादा होती है, सबसे तेज रिकवर करता है, ऐसे याद रखिए, ठीक है। आइए अब देखते हैं liver की स्टडी को क्या कहते हैं। यहां पे भी एक तगड़ा क्वेश्चन बनता है, जितने आपके क्वेश्चन बन सकते हैं वो सारी चीजें आपके लिए लाया हूं। liver की स्टडी को कहते हैं हम लोग हिपैटोलॉजी, हिपैटोलॉजी। और liver की जो सेल्स होती हैं उसे क्या कहते हैं? liver की सेल्स को कहते हैं हम लोग हिपैटिक सेल्स। liver की सेल्स को कहते हैं हिपैटिक सेल्स कहा जाता है। ये भी थोड़ा सा याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। एक क्वेश्चन और भी बनता है, कूफर कोशिकाएं कहाँ पाई जाती हैं, kupffer cells कहाँ पाई जाती हैं। मैं यहाँ पे liver को मार्क करके लिख देता हूं, यहाँ पे आपको kupffer cells पाई जाती हैं, Kupffer cells are also found, ठीक है। यहाँ पे आपके kupffer cells यहाँ पे पाई जाती हैं। ये जितनी चीजें बता रहा हूं, मतलब एक क्वेश्चन तो फिक्स है, हो सकता है दो क्वेश्चन आ जाए पेपर में, ठीक है। तो बिल्कुल ये आराम से ध्यान देते रहिए। चलिए अगली चीजें सर, हमारे शरीर के जो आंतरिक अंग है, ठीक है, इसको सारी चीजें मैंने आपको बता रखा है, इसको हम आपके थोड़े से इरेज करना चाहेंगे। अब आइए अब मुद्दे पे आते हैं। चलो सर, हमारा जो आंतरिक अंग है, ठीक है, मतलब जो इंटरनल जो ऑर्गन्स हैं, ठीक है, मतलब जो आपके अगर हम बात करें इंटरनल ऑर्गन्स में, हमारा जो सबसे बड़ा कौन सा है, सबसे बड़ा अंग हमारा liver है। आंतरिक भागों की बात पूछा मैंने, ठीक है। और सबसे भारी भी कितना, डेढ़ से मतलब वन पॉइंट फाइव से वन पॉइंट सेवन के जी। तो पेपर में बेसिकली आप लगा दोगे, मतलब अप्रॉक्स डेढ़ किलो आपके आंसर आता है, तो आप वन पॉइंट फाइव के जी लगा सकते हैं, ठीक है।
लेकिन अब मुद्दा ये आता है सर ये आंतरिक और बाहरी भाग क्या है, ठीक है। मैंने बोला आंतरिक भाग का सबसे बड़ा भाग कौन सा है, सबसे बड़ा अंग कौन सा है, तो सर वो आपका liver है, ठीक है। वो कौन सा है सर, ये आपका liver है। इंटरनल ऑर्गन्स की बात करें तो हैवीएस्ट और लार्जेस्ट ऑर्गन आपका कौन सा है सर, यही liver है, ठीक है, यही liver है सर आपका, ठीक है। लेकिन आपसे अगर पूछ दे हमारे बाहरी, ठीक है, यहां देखो लिखा भी होगा एक्सटर्नल ऑर्गन्स, यहां लिखा भी होगा जो आपके बाह्य अंग होते हैं, बाह्य अंग में आपकी त्वचा होती है, त्वचा आपका सबसे बड़ा ऑर्गन है, ये याद रखिएगा। यहाँ देखो लिखा है स्किन लार्जेस्ट ऑर्गन, मतलब कितना होता है सर, ये भी थोड़ा सा ध्यान दे दो बेटा। आपका लगभग, यहाँ लिख लो, लगभग कितना सर, लगभग सात किलो वजन होता है। तो आपको इस पेज से क्या क्या सीखने को मिला, अभी और भी चीजें हैं तो मजा आने वाला है। सबसे पहला भैया ये आपके लार्जेस्ट, कुछ कुछ चीजें याद रखिएगा, सबसे बड़ी लार्जेस्ट एक्सोक्राइन बहिर्स्रावी ग्रंथि है, पहला पॉइंट। दूसरा, इसके सेल्स को क्या कहते हैं, हिपैटिक सेल्स कहते हैं। इसकी स्टडी को क्या कहते हैं, हिपैटोलॉजी कहते हैं। दूसरी चीजें, kupffer cells कहाँ पाए जाते हैं, आपके liver में पाए जाते हैं। अच्छा, और चीज सर इसकी आपको पता है सबसे ज्यादा रिकवर कैपेसिटी होती है, ठीक है, रिकंस्ट्रक्शन कैपेसिटी सबसे ज्यादा liver की होती है। उसके बाद liver आपका आंतरिक अंगों में सबसे बड़ा है, ठीक है, आंतरिक अंगों में सबसे बड़ा है। लेकिन अगर बाहरी अंगों में बोले तो स्किन है जो कि सात किलो है और liver का वजन वन पॉइंट फाइव से लेके वन पॉइंट सेवन के जी है। इतना आप याद रखिएगा। और भी चीजें देखते हैं, आइए। अच्छा, लेकिन एक बात और, यकृत सबसे बड़ा बहिर्स्रावी ग्रंथि है। मैंने कहां बताया था भैया, यकृत सबसे बड़ी बहिर्स्रावी ग्रंथि है। तो ये लाइन आपको यहाँ पे मिल गई, ठीक है, यहां तक क्लियर हो गया। अब आते हैं एक और मुद्दे पे, आइए। यकृत के कार्य, यकृत के कार्य करने से पहले एक चीज और हम समझते हैं, यहीं पे आपको भी मिल जाएगा। ये ग्लाइको, जो आपका ग्लूकोज का ग्लाइकोजन में स्टोरेज, आइए पहले ऑप्शन को समझाते हैं, समझिएगा। देखिए यहां पे लिखा हुआ एक ऑप्शन आपके लिए बहुत ही प्यारा ऑप्शन लिखा हुआ है, urea is produced by the liver while urine is produced by kidney. चलिए, आपका इसका मतलब क्या कहता है, आपने देखा होगा हमारी किडनी आपको यूरिन बनाती है, ये सभी को पता है, ठीक है। यूरिन किडनी द्वारा आपको सारा प्रोसेस, वो जब हम पढ़ाएंगे आराम से, जो शॉर्ट नोट्स लाएंगे किडनी के बारे में वहां समझाएंगे। अभी हमको liver समझना है, ठीक है। यूरिया is produced होता कैसे है, आपको पता है अमोनिया के बारे में, आप सभी को पता है अमोनिया के बारे में, एन एच थ्री।
N H three आपके कार्बन डाइऑक्साइड के साथ जब जुड़ता है तो ये क्या बनाता है, ये आपका यूरिया का निर्माण करता है, N H two C O N H two, ये याद रखिएगा। मतलब आपको याद रखना है, देखो भाई एक एक पॉइंट बहुत ही अच्छे से समझा रहे हैं, यहां से आपके क्वेश्चंस फंसेंगे। Ammonia N H three, urea N H two C O N H two, ठीक है, याद रखिएगा ये आपके liver का काम होता है। लेकिन एक क्वेश्चन और आपके लिए बनता है, लेकिन सर किस प्रोसेस, प्रोसेस का नाम पूछ दिया जाएगा। प्रोसेस का नाम कौन सा होता है सर? प्रोसेस का नाम होता है ऑर्निथीन साइकिल। प्रोसेस का नाम है ऑर्निथीन साइकिल। बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपका, ठीक है। प्रोसेस कौन सा है सर? ऑर्निथीन साइकिल, ये प्रोसेस है। ये सीधे सीधे डायरेक्ट क्वेश्चंस आ जाते हैं इस पे, ठीक है, कि आपका जो liver है वो यूरिया किस प्रोसेस द्वारा बनाता है, तो याद रखिएगा सर ऑर्निथीन साइकिल द्वारा बनाता है। आगे अब इसको थोड़ा सा समझते हैं, इन सारी चीजों को यहां से हटाते हैं और अगले लाइन को समझने का प्रयास करते हैं। चलिए देखो, ग्लूकोज ग्लाइकोजन का भंडारण करता है। देखो भाई, आप जितना भी दुकान पे गए, आप खूब मीठा खा रहे हो, ठीक है, खूब मीठा खा रहे हो, ग्लूकोज खा रहे हो। ग्लूकोज का जो ग्लाइकोजन में परिवर्तन है, ये ग्लाइकोजन में परिवर्तन है, ये कहाँ होता है? स्टोर। यहाँ देखो लिखा है ग्लूकोज ग्लाइकोजन का भंडारण, स्टोरेज, यहाँ लिखा है एक लाइन, स्टोरेज मतलब आपके कहाँ पे? liver में स्टोर होता है, liver में स्टोर होता है। जब इसका आप इस्तेमाल नहीं करते हो, कोई एक्सरसाइज नहीं करते हो, ऐसे आराम से लेट के बस पड़े रहते हो, धीरे धीरे ये आपके फैट में बदल जाता है। और आप ये समझ गए होंगे कि आपका फैटी liver जो बनने का कारण क्या होता है, यही होता है। फैट इकट्ठा हो जाएगा तो फैटी liver भाई होना ही होना है, तय है ये, ठीक है। आइए नेक्स्ट समझते हैं फॉर्मेशन ऑफ bile जूस। आइए अब इसको थोड़ा और अच्छे से समझने का प्रयास करते हैं कि bile जूस का फॉर्मेशन कैसे करता है। देखिए, liver आपका bile जूस बनाता है, liver आपका bile जूस बनाता है। bile जूस में आपके, आपको पता है इसमें बेसिकली दो आपके पिगमेंट्स होते हैं, बिलुरबिन होते हैं और बिलुवर्डिन होते हैं। बिलुरबिन आपको पीले कलर के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, बिलुवर्डिन आपको हरे कलर के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। ये दो आपके यहाँ पाए जाते हैं liver में, ये याद रखिएगा bile जूस में। bile जूस का काम क्या होता है? फैट को तोड़ना, फैट को तोड़ना। मैंने क्या बोला वो ध्यान से सुनिएगा, फैट को तोड़ना। मैंने कहीं भी ये नहीं बोला कि फैट को पचाना। फैट को तोड़ता है, पचाने का काम लाइपेस करेगा, ठीक है। सारी चीजें पढ़ोगे आप, टेंशन मत लो। फैट को तोड़ना जिसे हम कहते हैं इमल्सिफिकेशन, इमल्सिफिकेशन का मतलब होता है पायसीकरण। हिंदी वालों बच्चों ध्यान दीजिएगा, इसको कहते हैं पायसीकरण, ठीक है, ये याद रखिएगा, इसको कहते हैं पायसीकरण कहा जाता है। मतलब अगर आपका इतना बड़ा फैट है तो ये देख रहे हो, देखिए, इसीलिए ये देखो ये ऐसे इसको तोड़ देगा। इसीलिए आपको याद होगा कि जब कोई अगर पित्त के थैली में अगर किसी को पथरी हो जाती है तो पित्त की थैली निकाल देते हैं। अब उसकी वजह से आपको देखो डॉक्टर कहता है खट्टा कम खाओ, ठीक है, थोड़ा घी तेल कम खाओ, वो इसीलिए कहता है, ठीक है, कि भैया थोड़ा पित्त की जो थैली है जब वो नहीं रहेगा तो फैट को थोड़ा सा तोड़ने में दिक्कत होगी, फिर आपके एंजाइम पे ज़्यादा असर करेगा, आपके जो है जो आ, आपकी अग्नाशय है, जो pancreas है, उस पर ज़्यादा बल पड़ेगा लाइपेज निकाल के पचाने के लिए, ठीक है। आइए यहाँ पे थोड़ा सा समझिएगा। आइए अगला अगला लाइन ये बोला गया है जो मैंने अभी आपको समझाया, बिलुरबिन हल्का पीला रंग वर्णक और बिलुवर्डिन हरे रंग का उत्पादन करता है, ठीक है। बिलुरबिन की बात है, पीला रंग मैंने बोला तो आपको याद होगा प्लाज्मा का कलर पीला क्यों होता है, इसी के कारण होता है, बिलुरबिन के कारण ही होता है, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। जॉन्डिस, आपने एक बीमारी सुनी होगी पीलिया, जॉन्डिस कैसे होती है भैया? आपके बेसिकली क्वेश्चन आता है किस पिगमेंट की अधिकता के कारण आपको पीलिया देखने को मिलता है। पिगमेंट है आपका बिलुरबिन, याद रखिएगा आपका क्या है भाई, याद रखिएगा बहुत इंपॉर्टेंट है। पिगमेंट आपका कौन सा है सर? ये बिलुरबिन आपका ये पिगमेंट है। दूसरी चीजें, जॉन्डिस किसके माल फंक्शनिंग की वजह से होती है सर? Liver के माल फंक्शनिंग की वजह से, ठीक है। इसकी मात्रा आपकी बढ़ जाती है बिलुरबिन की तो आपको जॉन्डिस हो जाता है। आगे ये सारी चीजें आप यहाँ पे देख रहे हो, बहुत अच्छी, ठीक है सारी। अच्छा ये आपको एक लाइन देख रहे हो, हेपेटिक आर्टरी क्या होती है? आर्टरी शुद्ध ब्लड लेके जाती है और हिपैटिक आर्टरी मतलब आपके लंग्स में जो ब्लड लेके जा, सॉरी आपके liver में जो ब्लड लेके जा रही है भाई, हिपैटिक मतलब आपका liver और आर्टरी मतलब भैया शुद्ध ब्लड। तो आपके जो liver में शुद्ध ब्लड लेके जा रही है, शुद्ध रक्त लेकर जा रही है, ठीक है, मतलब ऑक्सीजनेटेड, तो वो क्या होता है? हिपैटिक आर्टरी होती है, ठीक है। आइए आइए कुछ और इसके कार्य देख लें, फंक्शंस देख ले भाई। चलो, इसे मानव शरीर का भंडार कक्ष कहा जाता है। सर ये कैसे आप कह रहे हो? बेटा मेरा, ग्लूकोज से ग्लाइकोजन और ग्लाइकोजन आपके liver में स्टोर है, फिर ये फैट के फॉर्म में स्टोर होता चला जा रहा है। एक क्वेश्चन यहीं पे और बनेगा, अगर आपसे कभी क्वेश्चन पूछ दे कि गोदाम किसे कहा जाता है, आपसे पूछ दे कि फिर सर शरीर का गोदाम किसे कहा जाता है, वेयर हाउस किसे कहा जाता है, ठीक है, तो जब वेयर हाउस की बात आएगी तब आपका स्टमक हो जाएगा, पेट हो जाएगा। यहाँ पे भी ये जहां जहां आप गलती कर सकते हो, ठीक है, वहां पे मैं आपको सचेत कर दूंगा, जिससे आप कभी गलत नहीं करेंगे। क्लियर? आइए चलिए, ये आप देख सकते हैं। अगला पॉइंट ये कहता है कि सर अभी आपने जो समझाया बिल्कुल वही चीज देखो सर दी भी हुई है। वसा को वसा ऊतकों, वसायुक्त ऊतकों के रूप में संग्रहित करता है, मतलब stores fat as adipose tissue. मैंने बोला भैया आपका फैट धीरे धीरे जमा होने लगेगा, ये भी मैंने बताया। और आपको पता है स्किन के निचले परत में भी एडिपोज टिश्यू होते हैं, वो फैट ही तो होती है, ठीक है। जैसे आप ये देख लो भाई, स्किन के नीचे की जो परत है वो देखो आपके फैट ही है भाई वहां पे, ठीक है। आइए अगला, विटामिन का भंडारण, ये बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है। जो भी ए, डी, ई और के, मतलब आपसे ये कहा जाता है कि सर ये ए डी ई के कौन वाले विटामिन है? सर ये आपके फैट सॉल्यूबल विटामिन है। ये आपके जितने भी फैट सॉल्यूबल विटामिन हैं वो आपके liver में स्टोर होते हैं। लेकिन एक और विटामिन जोड़ लेना, ये पूछा गया है क्वेश्चन, कौन सा? Sir B twelve, B twelve भी सर स्टोर होता है। बस एक ये आप याद रखिएगा, एक छोटा सा ये एक्सेप्शन है, याद रखना, क्योंकि आप बेसिकली क्या करते हैं, सीधे क्वेश्चन आता है तो बिल्कुल ठीक है आप लगा देते हो, सही है, आप ऑप्शंस के हिसाब से चलेंगे। मतलब ए डी ई के तो होता ही होता है फैट सॉल्युबल विटामिन स्टोर आपके liver में, लेकिन आपसे पेपर में बी ट्वेल्व बी ट्वेल्व भी स्टोर होता है, जो कि आपको पता है विटामिन बी और सी वाटर सॉल्यूबल के फॉर्म में होते हैं और आपके शरीर से बाहर आ जाते हैं यूरिन के माध्यम से, क्योंकि वो वाटर सॉल्यूबल है और यूरिन के माध्यम से बाहर आ जाएंगे। लेकिन बी ट्वेल्व स्टोर होता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, ठीक है। आइए, तो बिल्कुल ये सारी चीजें भाई आप देख सकते हैं, ठीक है। और भी कुछ चीजें देख सकते हैं। सर ये क्या करता है, आइए इसको मैं थोड़ा सा समझा समझाता हूं आपको। Metabolism of alcohol and drugs, excess alcohol causes liver cirrhosis. आपको पता है जो liver धीरे धीरे खराब होने लगते हैं, आपको पता है जब ज्यादा आप अल्कोहल का सेवन करते हो, ड्रग्स का सेवन करते हो, तो धीरे धीरे आपके liver खराब होने लगते हैं और एक आपके liver सिरोसिस में बदल जाते हैं। अच्छा अच्छा और चीजें थोड़ा समझो कि sir digestion of alcohol is done by the stomach but toxic element get stored in the liver. आपको पता है जितनी भी पानी वाली चीजें हैं वो एब्जॉर्ब तो होंगी, आगे जाके आपकी जो बड़ी आंत है वो एब्जॉर्ब कर लेगी पानी वाली चीजें, लेकिन बात यहां ये आती है, जो टॉक्सिक एलिमेंट्स हैं, जो टॉक्सिक एलिमेंट्स हैं, जो आपके जहरीले तत्व होते हैं आपके अल्कोहल में, ठीक है, वो क्या करेंगे भाई, वो अल्कोहल द्वारा आपको पता है डिटॉक्सिफाई किए जाते हैं, मतलब उसको फ्लश आउट किया जाता है। मतलब अब पता चला कि भैया तुम ज़्यादा ले लोगे तो भैया कितना फ्लश आउट करेगा, उसका भी तो एक क्षमता है ना। अब ऐसा तो है नहीं कि तुम्हारा फ्लश आउट करते करते वो खुद ही फ्लश आउट हो जाएगा, ठीक है। तो ये याद रखिएगा थोड़ा सा, मतलब कि विषाक्त तत्वों के प्रभाव को कम करने के लिए liver द्वारा डिटॉक्सिफिकेशन जो मैंने बोला, ठीक है, जहरीले जो आपके केमिकल्स आपके शरीर में हैं उनको बाहर करने का काम इसका होता है। अब ये देखो, मैंने आपसे बोला शुरू शुरू में याद होगा, मैंने बोला कि kupffer cells कहाँ पाए जाते हैं, liver में, याद था ना। देखो वही चीज लिखा है, कूफर कोशिकाएं, ठीक है, कूफर कोशिकाएं ये काम करती हैं। कूफर कोशिकाओं का काम क्या होता है, जितनी भी खराब चीजें हैं उनको एनगल्फ करके बाहर फेंकते जाओ, बाहर फेंकते जाओ, ठीक है। यही आपकी सारी चीजें यहाँ पे लिखी हुई थी, बिल्कुल यहाँ आप देख सकते हैं। ये देखो कितना, देखो आइए चलो यहाँ देखो लिखा भी है, नॉर्मल liver देखो आपको कैसा लग रहा है, लेकिन ये इन्फेक्टेड liver है, पूरी तरीके से सिरोटिक liver है आपका, पूरी तरीके से इन्फेक्टेड liver है। तो ये थे आपके liver के कॉन्सेप्ट, उम्मीद है अच्छा लगा होगा, ठीक है। ये भी आपको समझ में आएगा। लास्ट में कुछ पॉइंट्स आपको रिवाइज में करा देता हूं। आपसे पूछा जाएगा सबसे बड़ी आपके बहिर्स्रावी ग्रंथि, लार्जेस्ट आपका एक्सोक्राइन ग्लैंड liver होता है, largest internal organ of body, तो आप बताएंगे सर ये आपका liver है। अगर आपसे पूछ दे कि सर एक बात बताओ कि largest external organ of body, sir skin होता है, ठीक है, सबसे बड़ा अगर बाहरी भाग में पूछ दे। अगर आपसे पूछ दे शरीर का दूसरा सबसे बड़ा अंग कौन सा है, अगर दूसरा अंग पूछ दे तो आपको पता है पहला अंग तो स्किन है, दूसरा आपका liver हो जाएगा। क्वेश्चंस ऐसे ऐसे बनेंगे और अगर इसको आपने तैयार कर लिया, बिल्कुल बेटा तुम चाहे कोई पेपर दे दो, ठीक है, भारत का कोई पेपर दे लो, इसके बाहर क्वेश्चन नहीं आएगा जितना मैंने कॉन्सेप्ट आज बता दिया आपको, ठीक है। एक छोटा सा कॉन्सेप्ट बचा रह गया वो भी बता देता हूं, ठीक है, एक छोटा सा कॉन्सेप्ट बचा रह गया आपको मैं वो भी समझा देता हूं, ठीक है, मजा आ जाएगा फिर, ठीक है, फिर आपको कुछ सोचने की जरूरत ही नहीं है। स्क्रीन थोड़ा सा आइए व्हाइट लेते हैं। देखिए कॉन्सेप्ट ये समझना है, आपका जो liver है वो आपने सुना होगा एक हिपेरिन, ये आपका liver ही बनाता है हिपेरिन, और दूसरा फाइब्रिनोजेन, ये भी आपने नाम सुना होगा।
मैं ये क्यों समझा दिया, क्योंकि यहाँ से भी क्वेश्चन आ जाते हैं। अब वैसे भी इसको डिटेल में पढ़ते हैं हम लोग। हिपेरिन और फाइब्रिनोजेन की बातें करते हैं। हिपेरिन क्या है भाई? आपके शरीर के अंदर देखो रक्त बराबर प्रवाहित हो रहा है, वो किसकी then है? वो हिपेरिन की देन है, ठीक है। जो शरीर के अंदर, ठीक है, आपके बॉडी के अंदर, शरीर के अंदर, ठीक है, जो आपके ब्लड फ्लो हो रहे हैं, यहाँ पे वेट, शरीर के अंदर जो ब्लड फ्लो हो रहा है, ठीक है, ब्लड फ्लो करने में सहायक, ठीक है, करने में सहायक, बहुत इंपॉर्टेंट है बेटा, यहां लिख देता हूं मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट, ठीक है। दूसरा फाइब्रिनोजेन, सर ये क्या करता है? भाई मेरे, आपका रक्त का थक्का यही तो बनाता है भैया, आपके रक्त का थक्का, ठीक है। अब कहाँ पे रक्त का थक्का? शरीर के बाहर। अब इसका समझिएगा भी, ठीक है, शरीर के बाहर, ठीक है, जिसे कहते हैं ब्लड क्लॉट, ठीक है। ब्लड क्लॉट मतलब आपका ये हाथ है, ठीक है, मान लो ये आपका हाथ है, ठीक है, यहाँ पे चोट लग गई, खून बह रहा है, यहाँ से लगातार देखो खून ही ऐसे गिर रहा है, क्लियर है, खून गिर रहा है। तो यहाँ पे जो आपकी चोट लगी है बेटा, धीरे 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 इस पे क्या होगा आपका, ये देखो एक ऐसे आपने देखा होगा, एक आपका फाइबर बनने लगता होगा, कहीं भी चोट लगती होगी धीरे देखोगे फाइबर जैसा निर्माण होने लगता है, ठीक है। तो वो किसका काम होता है सर? फाइब्रिनोजेन, लेकिन शरीर के बाहर, ठीक है, जमाने का काम करता है। और हिपेरिन शरीर के अंदर बहाव बराबर रखने का कार्य करता है। बस ये छोटी सी चीजें एक्स्ट्रा देनी थी आपको, ठीक है। बाकी बिल्कुल बहुत अच्छे से समझ में आया होगा, एक एक चीज समझ में आई होगी। बिल्कुल एक बेटा जबरदस्त तरीके से साइंस पढ़ने के लिए आप जुड़ सकते हैं हमारे साथ, ठीक है। बिल्कुल साइंस स्पेशल बैच में मात्र तीन सौ रुपए और ऑफर आप देख रहे हैं अट्ठारह और उन्नीस फरवरी को ये ऑफर है। डी फिफ्टी कोड का यूज करिए और बिल्कुल ऐप डाउनलोड करो और नंबर दिया है, सारी चीजें आपको मिलती हैं, तो डिस्क्रिप्शन में जाइए और जबरदस्त तरीके से जुड़िए। फायदा क्या होगा बैच से? बायोलॉजी भी कंप्लीट, फिजिक्स भी कंप्लीट, केमिस्ट्री भी कंप्लीट और एनवायरमेंटल साइंस भी कंप्लीट। न्यूमेरिकल्स एनसीईआरटी के पूरे कराऊंगा, एनसीईआरटी एग्जाम्पलर को लेके चलूंगा जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए। और रही बात, पीडीएफ भी आपको मिलेंगे, बाइलिंगुअल क्लासेस होगी और टेस्ट भी आपको दूंगा, वो भी सौ टेस्ट आपके बिल्कुल फ्री मिलेंगे, ठीक है। तो मस्त रहो, जबरदस्त तरीके से पढ़ते रहो। और सेशन कैसा लगा बिल्कुल कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताओगे कि सेशन कैसा लगा, ठीक है। कोई और किसी टॉपिक पे आपको वीडियो चाहिए बिल्कुल कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना। बिल्कुल धन्यवाद, मस्त रहो, मजे में रहो, love you all, bye bye, thank you बेटा।